नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. दोस्तों, हर किसी के जीवन में तकलीफ़ें, खुशियाँ, ये सभी चीज़ आती जाती रहती हैं और जब दुखों से छुटकारा पाने के हम तरह-तरह के उपाय भी करते हैं। ऐसे में हम आपको आज एक ऐसा मंत्र बताएंगे, चूँकि सावन का महीना चल रहा है, सोमवार का दिन है और नागपंचमी, ढेर सारे शुभ संयोग बन रहे हैं और भगवान शिव का सबसे प्रिय महीना सावन, सबसे प्रिय दिन सोमवार और नागपंचमी जो साक्षात शिव जी के गले का हार है। इतने अद्भुत संयोग बने हुए हैं। तो चलिए हम आपको आपके जीवन की तमाम परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए कुछ ऐसे मंत्र बताएंगे जो आप अपनी सुविधा के अनुसार रात सोने के पहले आप जप कर सकते हैं। क्योंकि हमने कहा नागपंचमी है और माता लक्ष्मी धन की देवी हैं और इनके धन के रक्षक जो है वो सर्प है। तो ये सर्प और धन की देवी लक्ष्मी, नागदेव, राहु केतु, शिव जी सबकी कृपा एक ही दिन आपको मिल जाएगी। ऐसे में यदि आप मंत्र को विश्वास के साथ जप करते हैं तो फिर सभी परेशानियां भी खत्म होंगी और माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा भी आपको मिलेगी। और वो मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम शंकराय नमः, ओम नारायणाय नमः। इस मंत्र को रात के समय यानी कि आज सोमवार के दिन आप कम से कम तीन बार बोलिए और माँ लक्ष्मी से, शिव जी से, नागदेव से प्रार्थना कीजिए कि प्रभु हमारे जीवन में जो परेशानियां हैं उसका अंत करें और जीवन में ढेर सारी खुशियां दें, आनंद दें, ताकि इस पृथ्वी लोक पे सुख से रह सकें। अगर मान लेते हैं आपके ऊपर कर्ज हो गया है तब क्या करेंगे? तब रात में सोने के पहले ओ ओम ह्रीं ह्रीं नमः शिवाय, ओम ह्रीं ह्रीं नमः शिवाय इस मंत्र का जप कीजिएगा। इस मंत्र का कम से कम 108 अगर बार अगर आप जप करते हैं तो कर्ज से मुक्ति पाने में पाने में आसानी होती है। अब मान लेते हैं आप पति पत्नी में बनती नहीं है, झगड़े लड़ाइयाँ बहुत होती हैं, तब आप रात में आज सोने के पहले ओम पार्वती पतये नमः, ओम पार्वती पतये नमः इस मंत्र का जप 108 बार कीजिएगा। अगर मान लेते हैं आपको हर कोई बहुत बुरा बोलता है, बहुत बुरा ठहरा देता है, आपको कोई वैल्यू नहीं लगाता है, जीवन में आप अकेले पड़ गए हैं, तब आप नमो नीलकंठाय, नमो नीलकंठाय इस मंत्र का जप करें। ऐसा करने से जीवन में आपको मान सम्मान भी मिलेगा और किसी की बातें आपको चुभेगी भी नहीं। तो आप अपने मन के मुताबिक अपने जो आपको इच्छा है उसी अनुसार मंत्र जपें और जब कुछ समझ में ना आए तब नमः शिवाय का जप करें।
क्योंकि शिव जी तो भोले भाले हैं, थोड़े से ही प्रसन्न हो जाते हैं। वैसे आप स्वास्थ्य समस्या है तब ओम होंग जुंग सह, ओम होंग जुंग सह इस मंत्र का जप जरूर कीजिएगा, इससे स्वास्थ्य समस्या दूर होती है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हर हर महादेव।